NIPUN BHARAT, NIPUN BHARAT. NIPUN BHARAT, NIPUN BHARAT.
दोस्तों नमस्कार। आज हमारे पास एक सुनहरा अवसर है। मागासवर्गीय और बहुजन कल्याण विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव आदरणीय नंद कुमार सर, इनके साथ हम बातचीत करेंगे। दोस्तों, हमारी विभाग की तरफ से आश्रम शालाएँ चलाई जाती है। उन शालाओं में शैक्षणिक गुणवत्ता बढ़ाने के लिए आदरणीय नंद कुमार सर एक अलग प्रकार का नियोजन लेकर हमारे सामने आ रहे हैं। ट्यूशन क्या है और स्कूल की गुणवत्ता के बारे में सर का क्या रीजन है, ये इस मुलाकात के माध्यम से आज हम समझेंगे। मैं आदरणीय नंद कुमार सर का तहे दिल से स्वागत करता हूँ। नंद कुमार सर, आपका बहुत बहुत स्वागत। हमें और हमारे प्रेक्षकों को आपसे संवाद करके अच्छा लगेगा। आपका वापस एक बार अभिनंदन और मैं आपका स्वागत करता हूँ। सर, हमारे प्रेक्षकों के मन में और हमारे मन में जो सवाल है वो ये है, वीजेएनटी आश्रमशाला में जो गुणवत्ता विकास के लिए हम नियोजन कर रहे हैं, उसके लिए आपका नियोजन क्या है, यह हमें आपसे समझना अच्छा लगेगा।
धन्यवाद नीलेश।
मुझे लगता है कि हमारी स्कूल में वीजेएनटी के छात्र सीखते हैं, जागतिक दर्जे के नागरिक होने चाहिए, इसलिए हमारे गुणवत्ता का नियोजन है। इसलिए पिछले सात साल से महाराष्ट्र में भी हमने अलग-अलग प्रयोग करके यश प्राप्ति की है। इस यश का उपयोग वीजेएनटी स्कूलों की छात्रों को भी होना चाहिए। 2015 साल में जब प्रगत शैक्षणिक महाराष्ट्र शुरू किया, तब जिला परिषद स्कूलों ने कुछ भाग था, 100% सीखे हुए छात्र वो दिखा रहे थे। उस समय में आधे से ज्यादा भारत में पांचवी कक्षा के छात्र ठीक से सीख नहीं पा रहे थे। वहाँ से शुरुआत की और हुआ ये, महाराष्ट्र ने चार साल पहले यानी 2018 में ऐसे परिणाम पाए कि देश के किसी भी राज्य को उस गति से परिणाम मिलना मुमकिन न हो पाया। उसके बाद भी अंतर्राष्ट्रीय स्तर का शिक्षण इस राज्य के जिला परिषद स्कूलों ने दिया। उन स्कूलों में जो किया गया शिक्षकों से या अधिकारियों से, उसका कच्चा चिट्ठा हमारे हाथ में है। उसका उपयोग हमारी बाकी के स्कूलों में होने के लिए यह कार्यक्रम हम चला रहे हैं। Thank you sir, thank you so much. हमने ऐसा उपक्रम जो हाथ में लिया है, तब एक सवाल उठता है, अभी जो आश्रमशाला की गुणवत्ता की स्थिति है उसके बारे में आपके कोई ऑब्जर्वेशन है? अगर है तो क्या है? वीजेएनटी आश्रम स्कूल के छात्रों की क्या गुणवत्ता है, कितने प्रतिशत छात्रों को पढ़ने आता है, ऐसा अलग डेटा हमारे पास उपलब्ध नहीं है।
हमने बेस्ट स्कूल चुनने के लिए एक गूगल फॉर्म विकसित किया है। उनमें से जो अच्छी स्कूल दिखी उनको हमने विजिट किया है। और मैंने खुद ने और हमारे संचालक झालटे साहब और उपसचिव सालुंके साहब, हमने और स्कूलों को विजिट किया है। इससे हमें दिखता है कि देश में सरकारी स्कूलों की जो स्थिति है या फिर महाराष्ट्र में जिला परिषद स्कूलों की जो स्थिति है, यहाँ पर दो तृतीयांश को पढ़ने आता है पांचवी कक्षा तक, और भागाकार की स्थिति थोड़ी गंभीर है, लेकिन तिरतालीस चवालीस प्रतिशत छात्रों को भागाकार आता है। इसी लेवल के वीजेएनटी स्कूल होने चाहिए, ऐसा मुझे लगता है। सर, जिस तरह से हमारे अधिकारी अब स्कूलों को विजिट देते हैं या विभाग के स्कूल देखते हैं, तो 40-42 मुद्दों का एक परिपत्र है जिसके बिना पर उन्हें परखा जाता है। अब हम उसी तरीके से परखने वाले हैं या उसमें कुछ बदलाव अपेक्षित है, और अगर है तो किस प्रकार के? शिक्षण अधिकार कायदा 2010 में अमल में आया। उसके पहले असर नाम का एक अहवाल होता था, A one status of education report. उसमें छात्र सीख नहीं रहे हैं या वो पढ़ नहीं सकते हैं और उन्हें मूलभूत गणितीय क्रिया नहीं आती है, ऐसे दिखने लगा था। शिक्षण अधिकार कायदा आने के बाद भी उसमें बहुत सारे सुधार नहीं हुए हैं। 2018 में मूल्यांकन में अच्छा सुधार दिख रहा है, आठ साल में पहली बार। ये सुधार अब निपुण भारत इस कार्यक्रम के अनुसार तीन साल में आठवीं कक्षा तक 80 प्रतिशत छात्रों को पढ़ने आना चाहिए और मूलभूत गणित की क्रिया आनी चाहिए, ये उद्देश्य है। ये भारत सरकार का निर्णय है। भारत सरकार का इस गुणवत्ता पर अधिक ध्यान है। जो भी सुविधाएं दी गई है उस पर शिक्षण अधिकार कायदे में ध्यान दिया गया था। सर्व शिक्षा अभियान में भी पूरा ध्यान रखा गया था। अब गुणवत्ता पर ध्यान देने की बारी है, इसलिए हमारा ध्यान रहने वाला है कक्षा में छात्रों की सीखने की प्रक्रिया क्या है और छात्र कितना सीखे हैं। सुख सुविधाएं तो सुधारनी चाहिए, सुविधाएं नेसेसरी है लेकिन सफिशिएंट नहीं है। हम गुणवत्ता पर अधिक ध्यान देंगे, बाकी की चीजें अपने आप अलाइन हो जाएगी, ये हमारी अपेक्षा है और इसी अनुसार हम काम करेंगे।